हेलो स्टूडेंट, तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं एक नया टॉपिक, एक नया चैप्टर, ठीक है, जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की स्टार्टिंग होती है जहाँ से, ठीक है, जहाँ से रिएक्शन को हम समझना शुरू करते हैं, कैसे कोई रिएक्शन स्टार्ट होता है, इनिशिएट होता है, वो समझना शुरू करते हैं। तो स्टार्ट करेंगे आज हम ORGANIC REACTION MECHANISMS, ठीक है। तो इसे समझने से पहले हम आज कुछ पहले लेक्चर में कुछ यूनिक पॉइंट समझेंगे, ठीक है, कुछ बेसिक पॉइंट समझेंगे कि कोई भी जो ORGANIC REACTION होती है, ठीक है, उसके मैकेनिज्म स्टार्ट कहाँ से होता है, कोई रिएक्शन स्टार्ट कैसे होती है, ठीक है। तो सबसे पहले आज हम जानेंगे सॉल्वेंट के बारे में, ठीक है। तो जो सॉल्वेंट होता है, मैं पहले पेन चूज कर लेता हूँ, ठीक है, ठीक। तो जो यहाँ पे हमारा सॉल्वेंट होता है वो क्या होता है, एक तरीके से आप कह सकते हैं bigger part of, bigger part of क्या कह सकते हो, बिगर पार्ट ऑफ रिएक्शन, ठीक है। किसी भी रिएक्शन को जो बड़ा पार्ट होता है वो क्या होता है, सॉल्वेंट होता है, ठीक है। आप कोई भी जो सैल्यूट मिलाते हो वो किसमें मिलाते हो, सैल्यूट क्या होता है, smaller part of the reaction, ठीक है, या कह सकते हो सोल्यूशन, ठीक है। सोल्यूशन का कैसा पार्ट, स्मॉलर पार्ट, ठीक है, स्मॉलर पार्ट ही क्या कहलाता है यहाँ पे, सॉल्यूट कहलाता है। और जो बिगर पार्ट होता है किसी भी रिएक्शन का वो क्या होता है, सॉल्वेंट होता है, ठीक है। तो किसी भी ORGANIC REACTION को रिप्रेजेंट करने का जो बेसिक वे होता है वो क्या होता है कि एक रिएक्टेंट होता है जिसे हम लोग सब्सट्रैक्ट भी कहते हैं, वो एक रिएजेंट के साथ अभिक्रिया करता है, मीन्स रिएक्शन करता है, ठीक है। किसके प्रेजेंट में, एक सॉल्वेंट के प्रेजेंट में। सॉल्वेंट यहाँ कुछ नहीं है, एक कंटेनर है, ठीक है, जिसमें आपने रिएक्टेंट को मिलाया, ठीक है, और उसके साथ साथ हमने वन, वन ड्रॉप, ठीक है, जो रिएजेंट होता है वो हम सबसे कम लेते हैं, वन ड्रॉप हमने किसी रिएजेंट को मिला दिया, ठीक है। लेकिन ये जिसमें ये पूरा, ठीक है, अब रिएक्टेंट यहाँ पे क्या है, रिएक्टेंट हमारे यहाँ पे सैल्यूट है, ठीक है। तो ये जो रिएक्टेंट जिस चीज़ में घोला गया, जिस चीज़, उसे क्या कहेंगे हम लोग यहाँ पे, सॉल्वेंट कहेंगे, ठीक। तो इसी वजह से इसे कहते हैं हम लोग बिगर पार्ट, ठीक है। तो जो यहाँ पे प्रोडक्ट आता है वो तो प्रोडक्ट होता ही है, ठीक है। अब देखिए जब कोई भी रिएक्शन, ठीक है, कोई भी रिएक्शन, जैसे मैंने लिख रखा है टाइप ऑफ बॉन्ड डिसोसिएशन, इसमें मैंने क्या लिख रखा है, all the reactions are initiate with bond dissociation, ठीक है। तो जो कोई भी रिएक्शन होती है वो कहाँ से स्टार्ट होती है, किसी भी बॉन्ड के ब्रेक होने से स्टार्ट होती है। कहाँ से स्टार्ट होती है, किसी भी बॉन्ड के ब्रेक होने से स्टार्ट होती है, ठीक है। जब तक कोई बॉन्ड टूटेगा नहीं तब तक न्यू बॉन्ड जनरेट नहीं होगा, ठीक है। तो आज हम पहले देखेंगे कि कितने टाइप के बॉन्ड डिसोसिएशन पाए जाते हैं, ठीक है। तो जो सबसे पहला पार्ट होता है वो क्या होता है, होमोलिटिक बॉन्ड डिसोसिएशन, ठीक है। ये कैसा बॉन्ड होता है, देखिए अब यहाँ पे ये किस तरीके का बॉन्ड डिसोसिएशन होता है, ये बॉन्ड डिसोसिएशन वो डिसोसिएशन होता है जिसमें in which a bond pair electron is equally distributed to the bonding atom, ठीक है, जिसमें जो बॉन्ड पेयर होते हैं वो इक्वली किसमें बटे होते हैं, ए और बी में, ठीक है। अब जैसे कि मैंने मान लिया, यहाँ सिंपल कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पे अगर एक बॉन्ड है, ठीक है, तो जितना बॉन्ड इसके पास होगा उतना ही बॉन्ड इसके पास होगा, ठीक है। तो इसी वजह से इसे हम सिंपल कह सकते हैं कोवेलेंट बॉन्ड, ठीक है। जो कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं वो क्या बनाते हैं हमारे होमोलिटिक बॉन्ड डिसोसिएशन, ठीक है। तो ये होमोलिटिक बॉन्ड डिसोसिएशन किसके अंदर पाया जाता है, उन दो मेटल्स के अंदर, ठीक है, उन कंपाउंड्स के अंदर या उन मेटल्स के अंदर पाया जाता है, ठीक है, जिनकी आपस में जो इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस होती है वो क्या होती है, कम होती है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस जो होता है उसमें जिसमें कम होता है उसमें क्या पाया जाता है, हमारा होमोलिटिक बॉन्ड डिसोसिएशन पाया जाता है, ठीक है। और ऐसे डिसोसिएशन के दौरान हमारा क्या फॉर्म होता है, रेडिकल्स फॉर्म होते हैं, ठीक है। ये क्या फॉर्म हुए, फ्री रेडिकल्स, इसे क्या कहते हैं हम लोग, फ्री रेडिकल्स, ठीक है। और दूसरे टाइप का हमारा बॉन्ड डिसोसिएशन कैसा होता है, हेट्रोलिटिक। हेट्रोलिटिक कब क्रिएट होता है, जब इन दोनों ए और बी के बीच इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिफरेंस क्या हो, हाई हो, ठीक है। तो इन दोनों में से जब डिफरेंस हाई होती है तो जिस वाले की हाई होती है वो क्या हो जाता है, वो हमारा निगेटिव साइन शो करता है, ठीक है। और जिस वाले की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी कम होती है वो हमारा प्लस पॉजिटिव साइन शो करता है, ठीक है। तो ये दो टाइप के हमारे क्या होते हैं, बॉन्ड डिसोसिएशन, ठीक है। तो अब इसके बाद आते हैं हम लोग टाइप ऑफ रिएजेंट्स पे, ठीक है। तो टाइप ऑफ रिएजेंट क्या होते हैं, देखिए टाइप ऑफ रिएजेंट थ्री टाइप के होते हैं, ठीक है। आप जो भी रिएजेंट के थ्रू रिएक्टेंट, ठीक है, आपने हमने क्या बताया, रिएक्टेंट में जब हम रिएजेंट मिलाते हैं तो हम वो रिएजेंट थ्री टाइप से मिला सकते हैं। या तो वो इलेक्ट्रोफिल हो सकता है, या तो वो न्यूक्लियोफिल हो सकता है, या तो वो फ्री रेडिकल हो सकता है, ठीक है। इलेक्ट्रोफिल क्या होता है, इलेक्ट्रोफिल वो होते हैं जो इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट होते हैं। इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट मतलब इलेक्ट्रॉन की कमी, इलेक्ट्रॉन की कमी, ठीक है, इलेक्ट्रॉन की इनके अंदर कमी होती है और ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर्स को एक्सेप्ट करते हैं। क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर्स को एक्सेप्ट करते हैं और इन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं, लुईस एसिड, ठीक, इस, इन्हें क्या कहते हैं हम लोग, लुईस एसिड, ठीक है। ये हमेशा पॉजिटिवली चार्ज होते हैं, ठीक है, ऊपर यहाँ पे पॉजिटिव साइन होती है, जैसे ये हो गया H plus, C L plus, N O two plus, C H three plus etcetera, ठीक है। दूसरा क्या होता है, न्यूक्लियोफिल। न्यूक्लियोफिल क्या होते हैं, ये होते हैं जो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होते हैं, ठीक है, इनके पास इलेक्ट्रॉन्स बहुत ज़्यादा होते हैं, इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं, ठीक है। और ये क्या होते हैं, ये हमेशा लुईस बेस होते हैं। अगर ये लुईस एसिड है तो ये हमेशा क्या होंगे, लुईस बेस होंगे, ठीक है। और ये क्या होता है, हमेशा न्यूट्रल होते हैं या तो निगेटिवली चार्ज होते हैं। जैसे कि एग्जांपल क्या है, C N negative, O H negative, N H three, ठीक है, एक्सेट्रा, ठीक है।
अब आते हैं थर्ड वाले टाइप ऑफ रिएजेंट पे, ये होता है हमारा रेडिकल। रेडिकल क्या होता है, ये भी एक टाइप के इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट स्पीसी होते हैं जिनके पास क्या होता है, ऑड नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। देखिए ये भी एक टाइप का हमारा क्या होता है यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल ही होता है, लेकिन इनके पास क्या खासियत होती है कि इनके पास ऑड नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, ऑड नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो आप कह सकते हो इसका एग्जाम्पल क्या होगा, सी एच थ्री, ठीक है, C H three C O O, ठीक है, इस टाइप के जो होते हैं वो रेडिकल फॉर्म करते हैं, ठीक। तो ये आज हमारा बेसिक था किससे रिलेटेड, ORGANIC REACTION MECHANISMS से रिलेटेड। तो अगले लेक्चर में हम न्यूक्लियोफिलिसिटी के बारे में पढ़ेंगे और लिविंग ग्रुप एबिलिटी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है, थैंक यू।